माननिय प्रधानमंती जी माननिय तक्षमहोदाएं आज मैं आपके बीच देश के लिए बहुत ही महत्वपूर और एतिहासिक विशय पर जानकारी देने के लिए विशेश तोर पर उपस्तित हूँ ये विशय करोडों देशवासियों की तरह ही मेरे रुदय के भी करीब है और इस पर बात करना मैं अपना बहुत बड़ा सौभाग्य समझता हूँ ये विशय माननी अध्यक्ष महोदय बहुत ही पवित्र वातावरन था उसी दिव्य वातावरन में मुझे देश की सरवच्च अदालत वरा राम जन्ब भूमी विशे पर दिये गए आइतियासिक फैसले के बारे में पता चला था इस फैसले में माननीय सरवच्च न्यायले ने कहा था किस्री राम जन्ब भूमी के विवादिस थल के बीतरी और बाहरी आंगन पर राम लला विराजमान का ही स्वामित्व है माननीय उच्चतम न्यायले ने अपने आदेश में ये भी कहा था कि केंद्र और राज्य सरकार आपस में परामश करके सुन्नी सेंट्रल वकब बौड को पांच एकर जमीन आवन्टिव करें माननीय अद्र जी मुझे आज इस सदन को पूरे देश को ये बताते हुए बहुत ही खुशी हो रही है कि आज सुबर केंद्रिय मंत्री मंडल की हुई बैठक में सुप्रीम कोड के आदेशों को ध्यान में रखते हुए इस दिशा में महत्वपूर्ण निर्णे लिए गए मेरी सरकार ने सुप्रीम कोड के निर्देशानु सार स्री राम जन्मस्थली पर भगवान स्री राम के भव्य मंदिर के निर्माण के लिए और इससे सम्मंदित अन्य विशाओं के लिए एक ब्रहद योजना तैयार की है सुप्रीम कोड के आदेशों के अनुसार एक स्वायत्त ट्रस्ट स्री राम जन्मभूमी तिर्टक्षेत्र रसका नाम होगा स्री राम जन्मभूमी तिर्टक्षेत्र स्री राम जन्मभूमी तिर्टक्षेत्र का गठन करने का प्रस्ताव पारित किया गया है ये ट्रस्ट अयोध्या में भगवान स्री राम की जन्मस्थली पर भव्य और दिव्य स्री राम मंदिर के निर्मान और उससे सम्मंदित विशो पर निर्णे लेने के लिए पूर्ण रुप से स्वतंत्र होगा माननिय सर्वच अदालत के आदेश अनुसार गहन, विचार, विमर्ष और समवात के बाद अयोध्या में पांच एकर जमीन सुन्नी वकप बोड को आवंटित करने का अनुरोथ उत्तर प्रदेश सरकार से किया गया इस पर राज सरकार ने भी अपनी सहमति प्रदान कर दी है मानिय अद्यक जी भारत की प्राणवायू में भारत के आदर्शों में भारत की मर्यादाओं में भगवान सी राम की महत्ता और अयोध्या की अहित्यासिक्ता से अयोध्या धाम की पवित्रता से हम सभी भली भाती परिचीत है अयोध्या में भगवान सी राम के भव्य मंदिर के निर्मान वरतमान और भविश्व में राम लला के दर्शन करने के लिए आने वाले स्रद्धालों की संख्या और उनकी भावनाओं को ध्यान में रखते विए सरकार द्वारा एक और महत्वपून निर्णे लिया गया है मेरी सरकार ने फैसला किया है कि अयोध्या कानून के तहट अधिग्रुहित संपुर्ण भूमी जो लगवक 67.703 एकड है और जिसमें भीतरी और बहरी आंगन भी सम्मिली थाए उसे नवगठीत स्री राम जन्ब भूमी तीर्तक्षेत्र को हस्तार्म तरीक किया जाए मानिय अध्यक्ष महोदय नव नवंबर को राम जन्ब भूमी पर फैसला आने के बाद सभी देशवासियों ने अपनी लोकतंत्रिक व्यवस्ताओं पर पूर्ण विस्वाद जताते हुए बहुती परिपक्पता का उदाहरन दिया था मैं आज सदन में देशवासियों के इस परिपक्प व्यवार की भूरी भूरी प्रसंसा करता हूँ माने अद्धेश्री हमारी संस्कृती हमारी परंपराएं हमें वसुधय कुटुम कम और सरवे भवन्तु सुकिनः का दर्शन देती हैं इसी भावना के साथ आगे बढ़ने की प्रेड़ा भी देती हैं हिंदुस्तान में हर पंथ के लोग चाहे वो हिंदू हो मुस्लिम हो सीख हो इसाई हो बवद पार्शी और जैन हो हम सभी एक ब्रहत परिवार के ही सदस्य है इस परिवार के हर सदस्य का विकास हो वो सुखी रहे स्वस्त रहे सम्रुद्ध बने देश का विकास हो इसी भावना के साथ मेरी सरकार सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास के मंत्र पर चल रही है आईए आईए इस अहितिहासिक छण में हम सभी सदस्य मिलकर अयोध्या में स्री राम धाम के जिर्णोधार के लिए बव्य राम मंदिर के निर्वान के लिए एक स्वर में अपना समर्धन दे अपना समर्धन दे राम मंदिर के लिए उपार गया।